अ, जी, मेरा सवाल ये है कि मैं नमाज़ में नई सूरतें याद करके उसको पढ़ने की कोशिश करती हूँ, तो बहुत रिवीज़न करने के बाद भी कई बार ऐसा होता है कि बीच में ही मैं भूल जाती हूँ वो सूरा को कि अब मैं आगे क्या पढ़ूँ? तो क्या वहाँ पे रोक कर दूसरे सूरा को पढ़ना होगा या फिर सज नमाज़ के बाद सजदा सहू करनी होगी या उसका तरीक़ा-कार क्या हो सकता है?
जी
बहुत अच्छी बात है, ये बहुत अच्छी अलामत है कि कोई इंसान इतना हरीस है कि वो नई नई सूरतें याद करके नमाज़ पढ़ना चाह रहा है। तो बहन देखिए, आपके सवाल का जवाब देने से पहले ये कि जब आपको पक्का याद हो जाए, जब पक्का हो जाए तब उसको आप नमाज में पढ़ा करें, क्योंकि दरमियान में जब आदमी भूलता है तो उसको डिस्टर्ब होता है, खुशू खुजू उसका आ, जो है मुतासिर होता है। तो उसको बार बार आप जब रिवाइज कर लें और पक्का हो जाए तब उसको आप पढ़ें। आ, सवाल का आपके जवाब ये है कि अगर दरमियान में आप भूल गए तो आप चाहें तो कहीं और से पढ़ना शुरू कर सकते हैं और आप चाहें तो वहीं पर रुकू कर सकते हैं। आपको उसके लिए सजदे सहव वगैरह करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि कुरान आप कुछ तो पढ़ चुके हैं ना, कुछ तो पढ़ चुके हैं, उतना पढ़ने के बाद आप भूले हैं तो कुरान आपने पढ़ा और उससे पहले कम से कम सूरह फातिहा आपने पढ़ा है, सूरह फातिहा से भी आपकी नमाज हो जाएगी।
जी। जी।
तो आपने ऐसी कोई चीज नहीं छोड़ी है जिसकी वजह से आपको सजदे सहव करना पड़े। तो जब आप भूलें तो या तो आप वहीं पे रुकू कर लें या तो आप कहीं और से भी पढ़ सकते हैं।